विकट कीपर और कप्तान, क्रिकट के मदान के दो ऐसे मोहरे जिनका रोल क्रिकट में सबसे कटन होता है एक विकट के पीछे रहकर धमाग लडाता है तो दूसरा सामने से होकम चलाता है मेरी भी बचपन से ये कीपर के रोल वाली ख्वाहश रही है जो कभी पूरी नहीं हो पाई वैसे आपका अपनी टीम में कौन सा रोल है जनब बॉलर, बल्लेबास, कीपर, कप्तान या फिर पानी पिलाने और पिछ साफ करने का कॉमेंट में तो बताओ जरा दोस्तो वैसे दो विगट कीपिंग और कप्तानी दो अलग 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 रोल है और दो अलग अलग खलाडियों को ही ये युनीक जॉब्स निबाने का मौका दिया जाता है मगर 1895 में उस्टेलियन विगट कीपर जैक ब्लैक हैड को पहली बार ये दोनों रोल एक साथ सौंबे गए थे और इसके बाद कई और विगट कीपर कप्तान आये जैसे पाकसन के पास मौईन अली सरफराज दौसया के पास गिलकरिस्ट और टिम पेन सिनलेंगा के पास संगा कारा और सौत विगट कीपर कप्तान महेंदर सिंग धोनी में थीना वो कभी किसी दूसरे में नजर नहीं आई तो आज की विडियो में हम कंपैरसन करने वाले हैं दुनिया के सभी विगट कीपर बल्ले बाजों का और देखेंगे किस के अंदर धोनी वाली अबिलिटीज नजर आती हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो इस दोर में जहां करिगट बेहत तेज और इंटर्टेनिंग हो चुकी है तो हर टीम में ही हमें एक नहीं बलके कई सारे विगट कीपर बल्ले बाज नजर आते हैं जैसे पाकिस्तान के पास इस वकत चार विकट कीपर बल्ले बास हैं, इंडिया के पास चे विकट कीपर हैं जबके इंग्लेंड के पास पांच विकट कीपर बल्ले बास हैं लेकिन जरा इन दो विकट कीपर बल्ले बाजों को तो देखिए, महमद हारस और आजम खान दोनों ही पाकसान के लिए डैब्यू कर चुके हैं, महमद हारस जो के बल्ले बाजी में इनोवेटव हैं और 360 शार्ट्स लगाने की अबिलिटी भी रखते हैं, और कहीं न कहीं इनक इतने मोटे हैं, विकट के पीछे उतने ही एक्टिव हैं, मगर इने पाकस्तानी टीम में अभी तक कोई खास मौका नहीं मिल पाया, तो आपके ख्याल में महमद हारस यापिर आजम खान कौन होगा पाकस्तानी का फ्यूचर विकट कीपर? नमबर नौ पर मैं कमपैरजन करने वाला हूँ वेस्ट इंडियन विकट कीपर नेकलोस पुरान और इशान कीशन का, बात करें दोनों की बलेबाजी की तो इसमें दोनों ही धाकड बलेबाज है, मगर इशान कीशन का पलड़ा स्ट्राइक रेट को लेकर पुरान से काफी भारी नज़ और अगर दोनों की विकट कीपिंग स्किल्स को देखें तो ये चोटे कद के विकट कीपर शान कीशन इस मामले में भी जादा शातर दिखाई देते हैं, वो विकट के पीछे रहकर भी गलव्स के साथ नेकलोस पुरान से बैटर स्किल्स दिखा चुके हैं, तो मेरी ख्याल में शान कीशन ही यहां बैस्ट है, आप के कहते हो, नमबर 8, दोस्तो वैसे तो इस दोर में एक विकट कीपर जरा सर धगमगाता है तो उसकी जगह लेने वाला उससे भी बेहतर स्किल्स दिखाता है, बस कुछ ऐसा ही इन दोनों विकट कीपर के बीच भी हो चुका है, जी ह तो वो 2017 की चैंपियन ट्रोफी के वजेता भी है, और PSL में भी कप्तानी करते हुए इनकी टीम तीन बार फाइनल खेल चुकी है और एक बार जीत भी चुकी है, 2018 में जब सरफराज को कप्तानी से हटाया गया तो महमद रिजवान को भी टीम में इंट्री मारने का मौका मिल तो सरफराज कप्तानी सी में रिजवान से बहुत बहुत बेटर नजर आते हैं, सरफराज में हमेशे से ही मैच को बदलने की अबिलिटी रही है, चाहे मैच की कैसी ही सिच्वेशन हो, वो आखर तक जान लडाते हुए नजर आते हैं, और मुश्कल सिच्वेशन को हैंडल क सही इस्तमाल करना सर्फराज से भेतर कोई नहीं जानता लेकिन अगर बात विगट कीपिंग और फिटनेस की करें तो इसमें रजवान सर्फराज से भेतर है जनब मुझकल से मुझकल कैच हो, स्पीडी स्टंपिंग हो या फिर कोई स्टंट दिखाते हुए रन आउट करना हो इस सब में रजवान परफेक्ट है जनब तो फिर आप रजवान और सर्फराज में किसको चूज करने वाले हो कॉमेंट में बताइएगा नमबर साथ दोस्तो क्रिकेट में कुछ खलाडी हर फ़न मौला होते हैं मतलब कप्तानी, विगट कीपंग, बल्ले बाजी और फेल्डिंग हर चीज में कमाल इस लिस्ट में साथवे नमबर पर मैंने दो ऐसे ही विगट कीपर बल्ले बाजों को रखा है दोनों ही राइट हंडड बल्ले बाज हैं, दोनों ही ओपनर और मिडल अटर में बल्ले बाजी करने की अबिलिटी रखते हैं और दोनों ही आईपिल में कप्तानी की कुरसी संभाले हुए हैं जी हाँ, हम बात कर रहा हूँ केल राहूल और संजु सामसं की ओवराल देखा जाए तो केल राहूल के पास अच्छी किसमत है जो संजू सामसन के पास बिलकुल भी नहीं है वरना बाकी सभी अबिलिटीज में संजू केल राहूल से भी दो हाथ आगी है मगर जब बात इंटरनाशनल लेवल पर आती है तो संजू की किसमत वहाँ इनका साथ नहीं दे पाती या तो इन्हें मौका नहीं मिलता और अगर मौका मिलता है तो वह परफॉर्म नहीं कर पाते और अगर बात कप्तानी की करें तो दोनों ही अपनी अपनी टीम्स को आईपिल ट्रॉफी नहीं दे पाए मगर विनिंग पसंटेज के हिसाब से संजू सामसन केल राहूल से बहतर कप्तान साबत हुए है क्योंकि इनका विनिंग पसंटेज 48 का रहता है जबके केल राहूल का 43 का और इनकी टीम 2022 का IPL फाइनल भी खेल चुकी है और अगर बात स्टम्स के पीछे खड़ी रहकर विकट कीपिंग की हो तो इस काम में भी दोनों टककर के हैं जनाब तो आप ही बताईए इन दोनों में से कौन सा विकट कीपर बल्ले बाज आपको बहतर लगता है भाई एक दोर था जब उसलिया के पास एडम गिलकिस जैसा विकट कीपर बल्ले बाज हुआ करता था जो विकट की पीछे गलव से और विकट के सामने बल्ले से धूम मचाया करता था आज भी धोनी के बाद इन्हें दुनिया का दूसरा सबसे बेतरी इन विकट कीपर बल्ले बाज माना जाता है 2014 में येवला रोल ब्रेड हैडन ने नभाया और अब मैथ्यू हैडन गलवस पहने विकट के पीछे एक कमाल दिखाते हुए नजर आते है वैसे तो इस वकत असलिया के पास टिम पेन, अलक्स कैरी और मैथ्यू वेड की सुरत में तीन-तीन विकट कीपर बल्ले बाज है लेकिन जो स्किल्स मैथ्यू वेड में है वो बाकी दोनों में नहीं नजर आती लेकर अगर देखा जाये तो मैथ्यू वेड के बाद उसलिया के पास कोई भी भेतर फ्यूचर विकट कीपर नजर नहीं आ रहा है दोस्तों, इंगलन की टीम एक असी टीम है जिसमें इस वकत पांच कमाल के विकट कीपर बले बाज मौजूद है जौनी ब्रिस्टो, फिल सॉल्ट, सैम बिलिंग, बन फॉक्स और जॉईस बटलर की सुरत में मगर बात अगर जॉईस बटलर को छोड़ कर बाकी चारों की कीज आए न तो इंका कमपैरिजन भी बहुत टफ होने वाला है जनाब 2018 में जब जौनी ब्रिस्टो का बला रंद जुगल रहा था तो सब का ख्याल था कि वो ही इरंट की टीम के फ्यूचर कैप्टन और विकट कीपर होने वाले है मगर पिर सैम बिलिंग आया जो बले बाजी और विकट कीपिंग बागी टीम्स की तरह न्यूजलेंड की टीम के पास भी विकट कीपिंग की धोड में इसमगत तीन तीन विकट कीपर बले बाज मौजूद है टॉम लैथम डिवान कॉनवे और टॉम बलंडल की सुरत में मगर असल कम्पीटेशन तो जनाब टॉम लैथम और डिवान कॉनवे के बीच में चल रहा है दोनों ही लेफट अंडल बले बाज हैं और दोनों ही बहुत बढ़िया विकट कीपर भी है और दोनों ही न्यूजलेंड के फ्यूचर कैप्टन भी हो सकते हैं जनाब अभी तक कप्ताने की कुरसी तो टॉम लैथम के हाथ नजर आ रही है मगर जिस तरह से डिवान कॉनवे का बल्ला चल रहा है मेरे ख्याल में वो टॉम लैथम को मात दे जाएंगे और कुछ ऐसा ही विकट कीपिंग में भी होने वाला है क्योंके टॉम लैथम विकट की पीछे वो वाला कमाल नहीं दिखा पा रहा है जो ब्रैडर मकालम में था तो क्या लगता है आपको टॉम लैथम या पर डिवान कॉनवे कौन बनेगा न्यूजिलेंड का फ्यूचर विकट कीपर कैप्टन दोस्तो सौथफरिका के टीम बले ही क्रिकट की सबसे आले लगी टीम रही हो मगर इस टीम ने बड़े-बड़े खलाडियों को जनम दिया है और अगर बात विकट कीपर की करें तो सौथफरिका के पास कई लज़ेंड विकट कीपर भी गुजरे हैं जैसे मार्क वाचर और एबी डिविलेस अभी भी सौथरिका के पास कौइंटन डीकॉक और हैंदर इच कलासन की सुरत में दो विकट कीपर बले बाज मौजूद है वैसे कौइंटन डीकॉक में कई ऐसी अबिलिटीज हैं जो इन एक शातर विकट कीपर बले बाज बनाती हैं जैसे इनका स्पीडी स्टंपिंग और ये फखर जमान को आउट करने वाली चाल या फिर इस तरह की आउटस्टैणिंग कैचस दोस्तों इंडियन टीम में धोनी के बाद इस वकट पांच विकट कीपर बले बाज मौजूद है जिन में से सिर्फ दो ही ऐसे हैं जो धोनी की तरह फिंशर का रोल भी निवा सकते हैं जी हाँ दनेश कार्थक और रिशेप पंथ दोनों ही लोर अडर पर बले बाजी करने आते हैं और दोनों ही फिंशर वाली अबिलिटीज भी रखते हैं कुछ लोगों का मानना है कि दनेश कार्थक बेतर हैं और कुछ रिशप पंथ के फैन है मगर honestly देखा जाए तो दिनेश कार्थक फिंशर वाला रोल रिशे पंथ से बेहतर निवा चुके हैं जैसे निदाज टॉफी का फाइनल देखिए स्ट्राइक रेट में भी दिनेश कार्थक थोड़ा उपर ही नज़र आते हैं और अगर बात स्टम्स के पीछे खड़े रहकर कमाल दिखाने की हो तो इसमें दोनी को गुरू मानने वाले रिशे पंथ इस मामले में बहुत बहतर नज़र आते हैं विगट के पीछे खड़े रहकर कॉमेंट करना बॉलर्स को समझाना और उपर से इनका नड़ार अंदास भी कहीं न कहीं धोनी से मिलता है तो आपको किसकी विगट कीपिंग और किसका फिन्शिंग स्टाइल पसंद है जनब दिनेश कार्थक का या फिर रशब पंथ का इनका पस्टाइल पसंद है जनब जिसकी किसमत धोनी के जैसी ही नजर आ रही है वैसे अपने कैरियर की शुरुआत में बटलर भी धोनी की तरह फिन्शर ही हो अगरते थे मगर फिर राजस्तान रॉयल नहीं ने उपनर आकर मारदाड करने का लाइसंस दिया और अब वो उपनिंग करते हुए नजर आते हैं माना के बल्ले बाजी में बटलर कमाल है मगर विगट कीपिंग में दोनी जैसी स्किल्स दिखाना अभी इनके बस की बात नहीं है जनब जैसे दोनी की रेड रेंज डाइव्स हूँ या पिर स्पाइडर सेंस मोमेंट्स प्रेडियेटर स्किल्ज हो या फिर बैक्ट मैन वाली अबिलिटीज शेर लॉक वाली चाल हो या फिर कैप्टन अमेरका जैसा नडार अंदाज तो मेरे ख्याल में दोनी की विगट कीपिंग स्किल्ज तक बटलर कभी नहीं पहुंच पाएंगे आपको क्या लगता है कॉमेंट करके बताएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ शेर कीजिएगा और जाद जाते हमें इंस्टा पे भी हेलो हाई ज़रूर बोलिएगा